धातु रूप। धातु रूप के दो भाग होते हैं, लट और लिट। लट माने प्रेजेंट टेंस। सो जब हम इस धातु रूप के बारे में बात कर रहे हैं, लट के बारे में बात कर रहे हैं, किसी भी धातु रूप के बारे में बात कर रहे हैं, तो हम उसमें कैसे लिखेंगे? एक वचन, द्विवचन, बहुवचन होता है, प्रथम, मध्यम, उत्तम पुरुष। तो हमें इस तरह याद रखना है, ती तह अंति, सी थह थ, मी वह मह। तो किसी भी शब्द के साथ हम क्या जोड़ेंगे? ती तह अंति, सी थह थ, मी वह मह। अब फॉर एग्जाम्पल लट के हम गम रूप को देख रहे हैं। गम का लट रूप क्या है? गच्छ, माने जाना, कहीं जाना, गो। तो हम लोग क्या लिखे? गच्छति, गच्छ प्लस ती गच्छति, गच्छ प्लस तः गच्छतः, गच्छ प्लस अन्ति गच्छन्ति, गच्छ प्लस सी गच्छसि, गच्छ प्लस थः गच्छतः, गच्छ प्लस थ गच्छथ, गच्छामि, गच्छ प्लस आमि गच्छामि, गच्छ प्लस आवह गच्छावह, गच्छ प्लस मह गच्छामः। तो हम इसे ऐसे लिखेंगे। जब भी हम सी बोल रहे हैं, ये एक्चुअली अस्सी है, ठीक है, अ समी छो, छोटी मान अस्सी है, तो गच्छा प्लस अस्सी गच्छसी हो, हो गया है, ठीक है, पूर्ण हो गया है। तो हमें याद रखने के लिए ती तह अंति सी तह थ मी वह मह, ये याद रखेंगे तो हम किसी भी शब्द के धातु रूप लिख सकते हैं। क्रिया के धातु रूप होते हैं, the verbs. तो गच्छा माने गो, ठीक है, तो ये गो गच्छ के धातु रूप हो गए। गम, अस, नेक्स्ट अस, अस मीन्स is, okay. अस के जो प्रेजेंट टेंस the लट रूप होते हैं उसे अस में ही रखते हैं। तो क्या हुआ? अस प्लस अति असति, स्तः संति, असि, स्थः, स्थ, अस्मि, स्व, स्म। दोबारा कर रहा है, अस्ति, स्त, संति, असि, स्थ, स्थ, अस्मि, स्व, स्म। तो हम यहाँ पे लट रूप के दो शब्दों के धातु रूप देखे हैं। एक है गम, गम का लट रूप क्या है? गच्छ और अस, ठीक है। तो इन दोनों के धातु रूप देखे हैं।